आप लोगों ने नाटो के बारे में सुना होगा, जिसका पूरा नाम है the North Atlantic Treaty Organization. इसमें हाल ही में फिनलैंड शामिल हो चुका है। और मैं आप लोगों से हमेशा कहता हूं कि इस तरह के जो अंतर्राष्ट्रीय संगठन है या फिर राष्ट्रीय संगठन है, इनके बारे में एक सामान्य जानकारी आप लोग जरूर रखा करिएगा, क्योंकि इनसे आपकी परीक्षाओं में हर साल क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। चाहे आप लोग स्टेट PCS की तैयारी कर रहे हो या सिविल सर्विस ias यानी कि UPSC की तैयारी कर रहे हो या वनडे एग्जाम की तैयारी कर रहे हो। तो एक बार आप लोग फिनलैंड को पहले देख लीजिए, उसके बाद हम लोग नाटो के बारे में विस्तार से चर्चा कर लेते हैं। देखिए, ये हमारी प्यारी पृथ्वी है और ये हमारा प्यारा भारत है और यहाँ आप देखेंगे ये फिनलैंड है। क्या है? फिनलैंड है। और इसकी राजधानी की अगर हम लोग बात करें तो आप देखेंगे कि इसकी राजधानी हेलसिंकी है। और आपको बता दूं, फिनलैंड को झीलों का देश भी कहा जाता है और कहते हैं कि एक लाख अस्सी हजार से अधिक झीलें यहाँ आप लोगों को इस क्षेत्र में देखने को मिलेंगी। और ये उत्तरी यूरोप में एक नॉर्डिक नॉर्डिक देश है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और आप देखेंगे अगर हम लोग नाटो के बारे में बात करें तो इसे आप लोग उत्तरी अटलांटिक संधि संगठन के नाम से भी जानते हैं। यह एक राजनीतिक क्या राजनीतिक और सैन्य गठबंधन है, जिसमें आप देखेंगे इकतीस सदस्य देश शामिल हैं। सबसे नया कौन सा है? फिनलैंड। और इसकी स्थापना की बात करें तो आप देखेंगे चार अप्रैल उन्नीस सौ उनचास को उनचास में सदस्यों के बीच पारस्परिक रक्षा और सामूहिक सुरक्षा को बढ़ावा देने के उद्देश्य से इसकी स्थापना की गई थी। किसकी? नाटो की। कब? कब की बात है ये आप देखेंगे कि चार अप्रैल उन्नीस सौ उनचास की बात है। और इसके सदस्यों की बात करें तो उन्नीस सौ उनचास में गठबंधन के बारह संस्थापक सदस्य थे, जिसमें आप देखिए Belgium, Canada, Denmark, France, Iceland, Italy, Luxembourg, Netherland, Norway, Portugal, United Kingdom और संयुक्त राज्य अमेरिका थे शुरुआत में जबकि इसकी स्थापना हुई थी। तब से आप देखें आगे चलेंगे तो उन्नीस और देश इस गठबंधन में शामिल हुए हैं। ग्रीस और तुर्की आप देखें उन्नीस सौ बावन में शामिल हुआ था, जर्मनी उन्नीस सौ पचपन में शामिल हुआ था, स्पेन, स्पेन उन्नीस सौ बयासी में शामिल हुआ था, चेक गणराज्य, हंगरी और पोलैंड उन्नीस सौ निन्यानवे में इसमें शामिल हुए थे। Bulgaria, Estonia, Latvia, Lithuania, Romania, Slovakia, Slovenia ये दो हज़ार चार में शामिल हुए थे। अल्बानिया और क्रोएशिया दो हज़ार नौ में शामिल हुए थे। मॉन्टेनेग्रो ये दो हज़ार सत्रह में शामिल हुए थे। उत्तर मैसेडोनिया दो हज़ार बीस में शामिल हुआ था और फिनलैंड दो हज़ार तेईस में शामिल हुआ है। कब? दो हज़ार तेईस में शामिल हुआ है।
तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और इसका हेडक्वार्टर आपको ब्रुसेल्स बेल्जियम में देखने को मिलेगा। एलाइड कमांड ऑपरेशंस का मुख्यालय मॉन्स बेल्जियम में आप लोगों को देखने को मिलेगा। इसमें शामिल होने का फायदा क्या है, ये सबसे बड़ा आप लोगों के दिमाग में सवाल आता होगा कि इतनी हाव भाव क्यों हो रही है, इतनी खबरें क्यों बन रही हैं, इतनी चर्चा इस पर क्यों हो रही है। तो इसका अनुच्छेद अगर पांच पढ़ें तो नाटो संधि का अनुच्छेद पांच एक प्रमुख प्रावधान है जो बताता है कि किसी एक सदस्य पर हमला सभी सदस्यों पर हमला माना जाएगा। इसे आप लोग इस तरह से समझिए, आप लोग जिस क्षेत्र में रहते हैं वहां आप लोग एक संगठन बना लें और उसमें सभी सदस्य शामिल हो जाएं और उस सद-, उन सदस्यों में से किसी भी व्यक्ति पर कोई हमला करता है, कोई लड़ाई करता है, तो आपका एक संविधान उस संगठन का होगा जो ये कहेगा कि अगर किसी एक व्यक्ति पर इस संगठन के पर कोई हमला करता है, कोई लड़ाई लड़ता है, तो वो पूरे संगठन की लड़ाई मानी जाएगी और पूरा संगठन उस लड़ाई को अपना मानकर लड़ेगा। संयुक्त राज्य अमेरिका में नौ ग्यारह के आतंकी हमले के बाद इस प्रावधान को केवल एक बार लागू किया गया था। हालांकि, हालांकि नाटो की सुरक्षा सदस्य देशों के गृह युद्ध या आंतरिक तख्तापलट के संदर्भ में लागू नहीं होती है। और नाटो के गठबंधन से आप देखें तो ये यूरो अटलांटिक साझेदारी परिषद, इसमें भूमध्य संवाद, इस्तांबुल सहयोग पहल भी इसमें आप लोगों को देखने को मिलती है। तो फिर से कह रहा हूं कि इस तरह के संगठनों के बारे में एक सामान्य जानकारी अपने पास हर हाल में रखा करिएगा आप लोग।